हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं संत रविदास मंदिर मामले में प्रदरशन के दौरान वेत गिरफतार भीम आर्मी चीव चंदर शेखर ने तिहार जेल में वालमी की जेनती नहीं मनाय जाने देने पर दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल को जिम्मेदार ठहराया है उन्होंने अपने संदेश में दिल्ली के सीम अर्विंद केजरिवाल से लोगों के मौलिक अधिकारों का हरण ना करने की चेतावनी भी दी है भीम आर्मी चीव चंदर शेखर दिल्ली की तिहार जेल में बंध है और वो वहाँ वालमी की जेनती मनाना चाहते थे लेकिन जेल परिशासन ने चंदर शेखर उर्फ रावन को जेल परिशन में वालमी की जेनती मनाने की परमिशन नहीं दी तो चंदर शेखर ने इसका विरोध किया और इसे मौलिक अधिकारों का हनन भी बताया चंदर शेखर ने जेल में वालमी की जेनती नहीं मना जाने की विरोध की जानकारी अपने साथियों से सारजनिक कराई है उनके साथ ही उने ट्वीट करके अपनी समस्या बताई है लेकिन साथ ही उन्होंने दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल को भी इसके लिए जिम्मेदा ठराया है अपने समर्तकों की मारफ़त चंदर शेकर ने केजरिवाल पर आरोप लगाया है उनका कहना है कि तिहार जेल की विवस्थाएं दिल्ली सरकार के अंतरगत आती है और यहां हमें वाल्मी की जैनती मनाने से रोका जा रहा है चंदर शेकर के ट्वीटर हैंडल से ट्वीट भी किया गया है जिसमें लिखा गया है जेल में हमारे सभी लोग सुबा से बोके हैं बिना जेयनती मनाए खाना नहीं खाएंगे केजरिवाल जी जल्दी विवस्था कराएं वरना दिल्ली भीमारमी आपको घेरने आ रही है इस ट्वीट में दिल्ली के सीम को टैग भी किया गया है वालमी की जेयनती नहीं मनाय दिया जाने का आरोप लगा कर ये भी पूछा गया है कि जब होली दिवाली मनाय जा सकती है त पर जवाब भी पूछा है उनके दूसरे ट्वीट में दिल्ली सीम से यही सवाल किया गया है ट्वीट में लिखा गया है मननिये मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल जी मानव के मौलिक अधिकारों का हनन ना करें आप से हमें आशा है कि आप भीम आर्मी चीफ चंदर श जाते थे दिल्ली में अगस्त महीने में संत्र अविदास मंदिर गिरा दिये जाने के विरोध में चंदर शेकर दिल्ली में पर दिशन कर रहे थे जहां उन्हें गिरफतार करके तिहार जेल भेतिया गया था हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं